Hello friends, welcome back to my YouTube channel LKB study channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं रेशनल नंबर्स को number line पे रिप्रेजेंट करना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम। तो हमारे सबसे पहले हमने रेशनल नंबर लिया वन अपॉन थ्री। अब हम इस सीखेंगे कि इस वन अपॉन थ्री को हम number line पे कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये जो हमारे रेशनल नंबर को number line पे रिप्रेजेंट करने वाले क्वेश्चन होते हैं, ये हमारे दो टाइप के होते हैं। फर्स्ट टाइप में जो हमारा ये न्यूमरेटर होता है ये छोटा होता है। दूसरे टाइप में ये हमारा न्यूमरेटर क्या होता है, ये हमारा न्यूमरेटर हमारा बड़ा होता है, किससे, डिनोमिनेटर से। तो हमारे number line पे रेशनल नंबर को रिप्रेजेंट करने वाले दो टाइप के क्वेश्चन होते हैं। एक टाइप में जो हमारा न्यूमरेटर होता है वो डिनोमिनेटर से बड़ा होता है और दूसरे टाइप में जो न्यूमरेटर होता है वो डिनोमिनेटर से छोटा होता है। तो हम पहले टाइप के पहले क्वेश्चन करेंगे जिसमें हमारा न्यूमरेटर छोटा होता है। तो इस टाइप के हमारे क्वेश्चन में क्या होता है, अगर हमारा न्यूमरेटर छोटा है, जैसे यहाँ हमारा न्यूमरेटर कितना है वन, और ये यहाँ नीचे हमारा नीचे हमारा डिनोमिनेटर कितना है थ्री, यानी कि न्यूमरेटर छोटा है, तो इसका मतलब ये जो वन अपॉन थ्री है, ये जो हमारा one upon three rational number है, ये हमेशा जीरो से वन के बीच में लाई करेगा, जीरो से वन के बीच में लाई करेगा। अगर न्यूमरेटर छोटा है हमारा किससे, डिनोमिनेटर से, तो ये जो रेशनल नंबर होगा हमेशा जीरो से वन के बीच में लाई करेगा। अब कहां पर करेगा, हमें इसको रिप्रेजेंट करना है। तो वन अपॉन थ्री ये तो डिनोमिनेटर में कितना है हमारा थ्री है, अगर डिनोमिनेटर में थ्री है तो इससे कम, इससे कम, इससे हमारा एक कम क्या होगा टू होगा, तो इसके बीच में टू लाइंस ड्रॉ ड्रॉ कर लेंगे। और ये जो डिस्टेंस है हमारे इक्वल लेनी है हमें। अब हमें क्या वन अपॉन थ्री है तो हम तो अब हम यहां से काउंटिंग करेंगे, ये वन अपॉन थ्री होगा, ये हमारा टू अपॉन थ्री होगा, ये हमारा थ्री अपॉन थ्री, इसका मतलब वन होगा। तो हमें वन अपॉन थ्री को करना है रिप्रेजेंट, तो ये वाला हमारा हो जाएगा वन अपॉन थ्री। अब हम लेते हैं सेकंड क्वेश्चन। जैसे हमारे सेकंड क्वेश्चन में टू अपॉन सेवन, अब हमें टू अपॉन सेवन को रिप्रेजेंट करना है number line पे। तो हम फिर से ये देखेंगे क्या हमारा जो न्यूमरेटर है वो डिनोमिनेटर से छोटा है, तो हाँ हमारा जो न्यूमरेटर है वो टू है और डिनोमिनेटर कितना है सेवन, यानी कि न्यूमरेटर हमारा छोटा है डिनोमिनेटर से। इसका मतलब ये जो हमारा टू अपॉन सेवन है ये जीरो और वन के बीच में लाई करेगा, तो ये हम ले लेते हैं जीरो और ये हम ले लेते हैं वन। अब जीरो और वन के भी बीच में कहां पर लाई करेगा, तो ये हम कैसे देखेंगे, हम देखेंगे डिनोमिनेटर में क्या है हमारा, डिनोमिनेटर में सेवन है, तो हम ये जीरो और वन के बीच में सिक्स लाइंस खींचेंगे, एक लाइन कम कर देते हैं। तो हमारे डिनोमिनेटर में सेवन है तो इसके बीच में कितनी लाइन ड्रॉ करेंगे सिक्स, तो one two three four five six, ये इक्वल डिस्टेंस में लेनी है। अब ये हमारा क्या है टू अपॉन सेवन, तो ये होगा हमारा वन अपॉन सेवन, ये होगा टू अपॉन सेवन, ये होगा थ्री अपॉन सेवन, ये होगा फोर अपॉन सेवन, ये होगा फाइव अपॉन सेवन, ये होगा एट अपॉन सेवन। मगर हमें क्या करना टू अपॉन सेवन, तो ये वन अपॉन सेवन हो गया और ये टू अपॉन सेवन हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन अब यहाँ हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन अपॉन थ्री यानी कि सेवन अपॉन थ्री को हम अब number line पे रिप्रेजेंट करना है। मगर यहाँ जो हमारा न्यूमिनेटर है, वो अब क्या हो गया? बड़ा हो गया। किससे? डिनोमीटर से। यहाँ डिनोमीटर थ्री है और यहाँ न्यूमिनेटर सेवन है। तो ये सेकंड टाइप का हमारा क्वेश्चन है। अगर हमारा न्यूमिनेटर बड़ा हो जाए, तब हमें क्या करना पड़ता है? सबसे पहले ये जो हमारा नंबर दे रखा है, जो हमारा रेशनल नंबर दे रखा है, इसे मिक्स्ड में चेंज करना है। किसमें चेंज करना है? मिक्स्ड में। तो आप सभी को मिक्स्ड में चेंज करना आता होगा। हम थ्री से सेवन में क्या करेंगे? थ्री से सेवन में हम करेंगे डिवाइड। तो थ्री से सेवन में कितने टाइम्स होगी डिवाइड? टू टाइम्स। तो थ्री टू जा सिक्स, यहाँ हमारा रिमाइंडर कितना बचा? वन। तो हम इसे विक्स, इसे हम मिक्स में कैसे लिखते हैं? मिक्स में two whole one by three. अब ये हमने मिक्स में, ये थ्री अपॉन सेवन को हमने मिक्स में मिक्स में चेंज करके लिख लिया। क्या लिख लिया? Two whole one by three. अगर हम इसे फिर से ठीक करेंगे, हमें फिर से यही मिल जाएगा सेवन अपॉन थ्री। कैसे? थ्री टू या सिक्स और वन ऐड होगा सेवन अपॉन थ्री। तो अब ये जो two whole one by three है, जिसका मतलब सेवन अपॉन थ्री है, ये कहाँ पर होगा number line पे? तो सबसे पहले यहाँ तो टू टू तो हमारा पूरा पूरा है, उसके बाद ये वन बाई थ्री है, यानी कि टू से थ्री के बीच में ये हमारा सेवन बाई थ्री होने वाला है। तो अब हम इसमें सबसे पहले जीरो लिखेंगे, फिर वन लिखेंगे, फिर टू लिखेंगे, फिर थ्री लिखेंगे। अब हमने ये थ्री तक नंबरिंग क्यों करी? यहाँ टू है, यहाँ क्या है टू, यहाँ टू होगा तो इससे एक एक नंबर आगे जाना है, यानी कि थ्री, यानी कि जो सेवन अपॉन थ्री है ये टू और थ्री के बीच में होने वाला है। और टू अपॉन टू और थ्री के बीच में भी कहाँ होने वाला है? तो सबसे पहले हम देखेंगे वन अपॉन थ्री, ये डिनोमीटर में कितना वन थ्री है, तो बीच में हम टू लाइंस ड्रॉ करेंगे। कितनी लाइंस ड्रॉ? टू लाइंस, एक कम इससे। तो ये वन अपॉन थ्री है, तो यहाँ पर होगा वन अपॉन थ्री, यहाँ पर टू अपॉन थ्री, मगर हमें क्या देखना है वन अपॉन थ्री, यानी कि यहाँ पर होगा हमारा two whole one by three, या इसी को हम क्या बोल सकते हैं? इसी को हम बोल सकते हैं seven upon three. Question number fourth, question number fourth क्या है हमारा? ट्वेंटी टू अपॉन सेवन। ये जो हमारा रेशनल नंबर दिया है ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, इसे हम अब number line पे रिप्रेजेंट करना है। तो इसमें भी हमारा सेकंड, ये क्वेश्चन भी हमारा सेकंड टाइप का, क्यों? क्योंकि यहाँ जो न्यूमिनेटर है वो डिनोमिनेटर से क्या है हमारा बड़ा है, यानी कि अब हमें क्या करना पड़ेगा? सबसे पहला काम हमें ये करना है, ये जो रेशनल नंबर दिया है इसे मिक्स्ड में चेंज कर लेना है। तो मिक्स्ड में कैसे चेंज करेंगे? पहले हमें करनी पड़ेगी डिवाइड। अब सेवन से ट्वेंटी टू में कितने टाइम्स होगी डिवाइड? थ्री टाइम्स, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, और हमारा रिमाइंडर कितना बचा? थ्री बचा। तो हम इसे क्या लिख लेंगे मिक्स में? सबसे पहले हम थ्री लिखेंगे, फिर ऊपर वन और नीचे सेवन, यानी कि three whole one by seven को हम अब रिप्रेजेंट करना है number line पे। यहाँ हमारा क्या है? थ्री है, तो इससे एक ज्यादा तक हमें नंबरिंग करनी पड़ेगी। तो zero one two three फोर। अब ये जो ट्वेंटी टू अपॉन सेवन है, ये कहाँ होने वाला है? थ्री और फोर के बीच में, क्योंकि three whole one by seven यानी कि थ्री तो हमारा पूरा पूरा है, उसके बाद वन बाई सेवन है, यानी कि थ्री और फोर के बीच में हमारा नंबर लाई करेगा ट्वेंटी टू अपॉन सेवन। अब थ्री और फोर के बीच में भी कहाँ पर लाई करेगा? तो हमारे डिनोमीटर में कितना है? सेवन तो हम बीच में कितने लाइन ड्रॉ करेंगे? Six. One, two, three, four, five, six. अब ये वन बाई सेवन है तो वन बाई सेवन इधर होगा स्टार्टिंग में, ये टू बाई सेवन ऐसे आगे। तो यहाँ पर ये हो जाएगा हमारा three whole one by seven, या इसी को हम क्या बोल सकते हैं? ट्वेंटी टू अपॉन सेवन। अब हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में है हमारा माइनस वन बाई थ्री। ये जैसे फ़र्स्ट टाइप का क्वेश्चन था सेम है, बस ये क्या है हमारा? ये माइनस का हो गया। ये जो रेशनल नंबर है किसमें हमारा? माइनस का। अब माइनस का है तो हम, हम अब हम इधर को जाएँगे, देखते हैं कैसे। तो सबसे पहले तो ऊपर वन है, नीचे थ्री, यानी कि जो न्यूमरेटर है वो डिनोमीटर से क्या है? छोटा है। न्यूमरेटर डिनोमीटर से छोटा है, यानी कि जो रेशनल नंबर होगा वो ज़ीरो से माइनस वन के बीच में लाई करेगा। अब ज़ीरो से वन के बीच में लाई नहीं करेगा, ज़ीरो से माइनस वन के बीच में। क्यों? क्योंकि ये जो रेशनल नंबर है हमारा माइनस का है। रूल हमारा सेम रहेगा कि अगर हमारा न्यूमरेटर छोटा होता है तो क्या होता है? तो हमारा जो अब रेशनल नंबर लाई करेगा वो ज़ीरो से माइनस वन के बीच में लाई करेगा। अब ज़ीरो से वन के बीच में नहीं करेगा, क्यों? क्योंकि ये माइनस का है, इसका मतलब ये ज़ीरो से माइनस वन के बीच में नंबर लाई करेगा। अब कहाँ पर करेगा? नीचे हमारा कितना है? थ्री है, तो हम इसके बीच में कितनी लाइन ड्रॉ करेंगे? टू, वन, टू। डिनोमीटर में जो होता है उससे एक कम लाइन हम इन दोनों के बीच में ड्रॉ करते हैं टू। तो ये कितना हमारा माइनस वन अपॉन थ्री है, तो यहाँ पर होगा ये माइनस वन अपॉन थ्री, यहाँ पर होगा माइनस टू अपॉन थ्री, यहाँ पर होगा माइनस थ्री अपॉन थ्री, उसका मतलब माइनस वन। मगर हमें minus one upon three represent करना है तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा? माइनस वन अपॉन थ्री हो जाएगा। Question number six, question number six क्या हमारा? माइनस थ्री अपॉन फोर। ये भी हमारा फ़र्स्ट टाइप का हमारा क्वेश्चन है, क्योंकि इसमें जो न्यूमरेटर हमारे डिनोमिनेटर से छोटा है, यानी कि जो अब मगर ये जो रेशनल नंबर है माइनस का है, इसका मतलब जो नंबर है हमारा ज़ीरो से माइनस वन के बीच में लाई करेगा। अब हमारे डिनोमिनेटर में कितना है? फोर है, तो हम इनके बीच में कितने लाइन ड्रॉ करेंगे? थ्री लाइन करेंगे, वन टू थ्री। ये है कितना? Minus three upon four, minus three upon four है तो हम इधर से चलेंगे तो माइनस वन अपॉन फोर होगा, ये माइनस टू अपॉन फोर होगा, ये होगा हमारा minus three upon four. Question number seven, question number seven क्या है? क्वेश्चन नंबर सेवन में जो हमें रेशनल नंबर दे रखा है माइनस ट्वेल्व अपॉन सेवन, ये हमारा सेकंड टाइप का है। सेकंड टाइप का क्या था हमारा, जिसमें न्यूमरेटर हमारे डिनोमिनेटर से क्या होता है? छोटा होता है। अगर हमारा न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटा है तो हमें सबसे पहले क्या करना होता है, जो हमारा रेशनल नंबर है उसे हमें मिक्स्ड फ्रैक्शन में चेंज करना होता है। तो इसे चेंज करेंगे, कैसे करेंगे? पहले सेवन से ट्वेल्व में क्या करेंगे हम? डिवाइड, तो सेवन वन जा सेवन, ये कितना बचा हमारा? फाइव। तो इसे हम मिक्स में क्या लिखेंगे? One whole five by सेवन। अब तो हम इसे number line पर रिप्रेजेंट करेंगे। सबसे पहले तो हम यहाँ देखेंगे कि वन है, वन तो हमारा पूरा पूरा है, उसके बाद हमारा फाइव अपॉन सेवन है। यानी कि जो हमारा rational number लाई करेगा वो कहाँ करेगा, माइनस वन और माइनस टू के बीच में। तो हम यहाँ नंबरिंग करते हैं zero, minus one, minus two. अब ये डिनोमिनेटर में कितना हमारा सेवन है, तो माइनस वन और माइनस टू के बीच में कितनी लाइन ड्रॉ करेंगे, six, one two three four five six. अब ये कितना हमारा फाइव अपॉन सेवन है, तो ये वन अपॉन सेवन होगा, ये टू अपॉन सेवन होगा, ये थ्री अपॉन सेवन होगा, ये फोर अपॉन सेवन होगा और ये फाइव अपॉन सेवन होगा। तो यहाँ पर ये हमारा rational number होगा minus one whole five by seven. इसी को हम क्या बोल सकते हैं, minus twelve upon seven. Next question, next question है thirty six upon minus five को हमें number line पे रिप्रेजेंट करना है। यहाँ भी हमारा जो न्यूमरेटर है वो बड़ा है किससे, डिनोमिनेटर से। तो हमारा पहला काम क्या होगा, इसे मिक्स्ड फ्रैक्शन में चेंज करना। तो फाइव से डिवाइड करेंगे थर्टी सिक्स में, फाइव सेवन से थर्टी फाइव, रिमाइंडर कितना बचा वन। तो हम इसे मिक्स में क्या लिखेंगे, seven whole one by five. अब इसे भी रिप्रेजेंट करना है तो ये minus seven whole one by five है, यानी कि माइनस सेवन तो पूरा पूरा है, उसके बाद क्या वन बाई फाइव, यानी कि ये जो thirty six upon minus five है माइनस सेवन और माइनस एट के बीच में लाई करेगा। तो जीरो हो गया, माइनस वन हो गया, माइनस टू हो गया, माइनस थ्री हो गया, माइनस फोर हो गया, माइनस फाइव हो गया, माइनस सिक्स हो गया, माइनस सेवन हो गया, माइनस एट हो गया। यानी कि माइनस सेवन से माइनस एट के बीच में ये लाई करने वाला है thirty six upon minus five. मगर कहाँ पर, तो अब हम देखेंगे डिनोमीटर में क्या है हमारा फोर है, वो फाइव है, तो इससे एक कम लाइन ड्रॉ, यानी कि four, one two three five. ये कितना है वन अपॉन फाइव, तो यहाँ पर वन अपॉन फाइव होगा, ये टू अपॉन फाइव, ये थ्री अपॉन फाइव, ये फोर अपॉन फाइव। मगर हमें क्या लेना है वन अपॉन फाइव, तो यहाँ पर होगा हमारा minus seven whole one by five. इसी को हम क्या बोल सकते हैं, thirty six upon minus five. आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन क्या है, minus forty three upon nine. इसे हमें number line पर रिप्रेजेंट करना है। तो ये भी हमारा कैसा है, सेकंड टाइप हमारा क्वेश्चन है, क्योंकि यहाँ न्यूमरेटर क्या है, डिनोमिनेटर से बड़ा है, तो हम इसे किसमें चेंज करेंगे, सबसे पहले मिक्स में। तो नाइन फोर से कितना हुआ हमारा थर्टी सिक्स, ये कितना बचा हमारा सेवन बचा, तो हम मिक्स में क्या लिखेंगे four whole seven by nine. अब ये निगेटिव में है तो माइनस फोर तो पूरा पूरा, उसके बाद हमारी ये, उसके बाद हमारा फ्रैक्शन है, यानी कि माइनस फोर से माइनस फाइव के बीच में ये नंबर लाई करेगा। तो सबसे पहले जीरो, फिर माइनस वन, फिर माइनस टू, फिर माइनस थ्री, फिर माइनस फोर, फिर माइनस फाइव। अब डिनोमिनेटर में कितना है हमारा नाइन है, तो माइनस फोर और माइनस फाइव के बीच में कितनी लाइन ड्रॉ करेंगे, eight, one two three four five six seven eight. अब ये सेवन अपॉन नाइन है, तो ये वन अपॉन नाइन, ये टू अपॉन नाइन, ये थ्री अपॉन नाइन, ये फोर अपॉन नाइन, ये फाइव अपॉन नाइन, ये सिक्स अपॉन नाइन, ये सेवन अपॉन नाइन। तो यहाँ पर होगा हमारा minus four whole seven upon nine, या इसी को हम बोल सकते हैं फोर्टी थ्री अपॉन नाइन। तो आज का हमारा यहीं तक होगा।
अगर आप सभी को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिए और अपने दोस्तों में शेयर करिए। Thank you.